वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। एक सवाल बार बार आपकी ओर से मुझे पूछा जाता है कि सर Respiratory tract infection में कौन कौन सी antibiotic दवाइयाँ दी जाती है। वैसे तो सभी प्रकार की antibiotic दवाओं का सेपरेटली मैंने वीडियो बनाया है, फिर भी आपकी डिमांड पर यह वीडियो बना रहा हूं जिसमें हम Respiratory tract infection में प्रयोग लाई जाने वाली antibiotic दवाओं की जानकारी लेंगे। यहाँ पर हम अपर Respiratory ट्रैक्ट तथा लोअर Respiratory ट्रैक्ट दोनों को ही कवर करेंगे। Respiratory ट्रैक्ट के infection का मतलब है कि हमारे नाक से लगाकर फेफड़ों तक कहीं पे भी infection हो, इस infection में गला, नाक, श्वास नली, फेफड़े आदि शामिल हैं। जब हमें गले तथा नाक में infection होता है इसे हम अपर Respiratory ट्रैक्ट का infection कहते हैं, तथा जब श्वास नली तथा फेफड़ों में infection होता है तो इसे लोअर Respiratory ट्रैक्ट का infection कहते हैं और इसे शॉर्ट में URTI तथा LRTI भी कहते हैं। यहाँ पहले हम अपर Respiratory ट्रैक्ट में जो infection में antibiotic दवाएं दी जाती उसको जान लेते हैं, बाद में लोअर Respiratory ट्रैक्ट के लिए जानेंगे। इसमें जो दवाएं दी जाती है इसको मैंने तीन अलग अलग पार्ट में बांटा है, जिसमें पहला तो फर्स्ट चॉइस medicine है, सेकेंड चॉइस medicine और तीसरी जब फर्स्ट चॉइस और सेकेंड चॉइस दोनों ही काम नहीं करे तो सीवियरिटी स्टेज में कौन सी दवा दी जाती है इस तरह से। तो यहाँ पे टेबल पे आप देख पा रहे हैं, जब भी अपर Respiratory ट्रैक्ट का infection होता है तो उसमें साइनोसिटिस, फेरेंजाइटिस तथा टॉन्सिलाइटिस शामिल होते हैं। फेरेंजाइटिस तथा टॉन्सिलाइटिस ये दोनों ही गले में सूजन की बीमारी और साइनोसिटिस में नाक के दोनों ओर सूजन आ जाती है, साथ ही सिर दर्द भी होता है। जो फर्स्ट चॉइस में दवाइयाँ दी जाती है उसमें ampicillin cloxacillin capsule, amoxicillin cloxacillin capsule, erythromycin, tetracycline जिसमें डॉक्सीसाइक्लिन भी शामिल है, पेफ्लोक्सासिन, सिप्रोफ्लोक्सासिन, यह कुछ antibiotic दवाइयां हैं जो फर्स्ट चॉइस में दी जाती है। सेकेंड चॉइस की ओर बढ़े तो इसमें जेंटामाइसिन, सिफिक्सिम, सिफपोडोक्सिम, सेफुरोक्सिम यह कुछ दी जाती है। इसके अलावा सेफोलोस्पोरिन ग्रुप की अन्य दवाइयां भी दी जा सकती है। और जब यह फर्स्ट चॉइस तथा सेकंड चॉइस काम नहीं करती, इस स्थिति सीवियर हो जाती है, तो उस समय एजिथ्रोमाइसिन, रॉक्सिथ्रोमाइसिन, स्पारफ्लोक्सासिन, लीवोफ्लोक्सासिन या पेनिसिलिन, इनमें से कोई एक दिया जाएगा। इस तरह से जब अपर Respiratory ट्रैक्ट में infection होता है, नाक और गले का infection होता है, तो इन दवाओं का चुनाव किया जाता है, इसको देकर अच्छा फायदा मिल जाता है। अब बात आती है लोअर Respiratory ट्रैक्ट के infection की, जिसमें श्वास नली तथा फेफड़े इंक्लूडेड है। इसमें ब्रोंकाइटिस नाम की बीमारी जिसमें श्वास नली में सूजन आ जाती है, ये कई अलग-अलग कारणों से होती है। साथ ही न्यूमोनिया है, चेस्ट में जमाव हो जाना है, तो उनमें कौन-कौन से antibiotic दिए जाते हैं उसे हम जान लेते हैं। फर्स्ट चॉइस में जो medicine दी जाती है उसमें एम्पीसिलिन तथा क्लोक्सासिलिन, एमोक्सिसिलिन तथा क्लोक्सासिलिन, यह तो दोनों में सेम ही रहती है, ये दी जाती है। इसके अलावा amoxicillin clavulanic acid tablet, azithromycin, roxithromycin, सिफेलेक्सिन, पेनिसिलिन या लीवोफ्लोक्सासिन, इनमें से कोई भी एक दवा दी जाएगी जो फर्स्ट चॉइस में। सेकेंड चॉइस रहती है एरिथ्रोमाइसिन, जेंटामाइसिन, सिप्रोफ्लोक्सासिन या पेफ्लोक्सासिन, इसको सेकेंड चॉइस कहते हैं। और इन दोनों से जब अच्छा फ़ायदा नहीं होता है या infection बहुत ही ज़्यादा सीवियर होता है तो उस समय हायर सेफेलोस्पोरिन मतलब जो इंजेक्टेबल्स है सेफेलोस्पोरिन के, वह दिए जाते हैं, जैसे सेफेपाइम, सेफ्ट्रिक्सोन, इसके अलावा कार्बेनिसिलिन, स्पारफ्लोक्स, लोमेफ्लोक्स, मेरोपेनाम या पिप्रासिलिन तेजोबेक्टम, इन कॉम्बिनेशन की दवाइयाँ दी जाती है। और यह अलग-अलग दवाइयाँ देकर Respiratory tract के infection को ठीक किया जाता है। यहाँ पर कुछ बातें आप ध्यान रखें, Respiratory tract का जब infection होता है, केवल antibiotic दवाइयों देने से ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा, जो सिम्टोमेटिक प्रॉब्लम है उनको भी दूर करना होगा। जैसे अगर किसी की श्वास फूल रही है तो उसको ब्रोंकोडायलेटर देना पड़ेगा जिससे कि श्वास आसानी से आ जाए। इसके अलावा कफ जम गया है तो उसे एक्सपेक्टोरेंट देना पड़ेगा। कोई दर्द हो रहा है, दर्द निवारक दवा देनी पड़ेगी। इस तरह से अगर कंप्लीट कॉम्बो पैक बनाकर देते हैं तो कंप्लीट ट्रीटमेंट व्यक्ति का हो पाएगा। सिर्फ antibiotic दवा देने से ज़्यादा फायदा नहीं होने वाला है, तो कंप्लीट ट्रीटमेंट देकर ही व्यक्ति को ठीक किया जा सकता है। तो दोस्तों, यह वीडियो आपकी डिमांड पर था जिसमें हमने Respiratory tract में दिए जाने वाले antibiotic के बारे में जाना है। हो सकता है ये antibiotic अलग-अलग डॉक्टर की अलग-अलग चॉइस हो, यहाँ पे कॉमनली यूज लिए जाने वाले antibiotic मैंने बताए हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद है, वीडियो जरूर से Like करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको share करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को susbcribe नहीं किया हो तो इस बटन को दबाकर जोर से susbcribe कर दें, जो पास में बेल आइकन आ रहा है इसे भी दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सकें। आप थे अपने दोस्त मोहित दाधीच के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine.